Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है It starts with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर फोर, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर फाइव की और ये है बुक में chapter number five Atlas. So video शुरू होने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इससे हमारी काफ़ी हेल्प होती है। अब जो ब्रैड होता है ना वो ग्रेफिटी को देखते हुए कहता है पक्का ना किसी ने टारगेट करा है। अब जो ग्रेफिटी होती है ना वो क्या होता है, जनरली आपने देखा होगा कई बार रेलवे स्टेशनों पे या फिर बस स्टैंड पे दीवारों पे बहुत बड़े बड़े से जो मैसेज लिख देते हैं ना ताकि आम लोग देख सकें, उसको ग्रेफिटी कहते हैं। अब जिसने भी ना जो बिब्स का रेस्टोरेंट था Atlas का, पिछली दो रात पहले उसको चोरी करने की कोशिश करी थी ना, सेम वही चीज़ इसके नए वाले रेस्टोरेंट के साथ हुई है कॉरिगन्स में। और जिसने भी ये करा है ना उसने दोबारा से एक नया मैसेज छोड़ा था Atlas के लिए और वो था फक you Atlas. और Atlas में ना एक एस बढ़ा दिया था और जो एस होती है ना उसके नीचे अंडरलाइन कर दिया था। और जब Atlas ये चीज़ देखता है ना तो उसको समझ नहीं आता कि वो हंसे या क्या करे, क्योंकि जिस तरीके से चालाकी दिखाई थी ना उसने, नाम में एस बढ़ा के और एस में अंडरलाइन कर दिया था, उसको बड़ी हंसी आती है, लेकिन वो हंसता नहीं है क्योंकि उसको पता है सिचुएशन कहीं ज़्यादा ख़राब है इससे। क्योंकि जब पहले जो बिब्स का रेस्टोरेंट था ना, जब वहाँ पे ये हुआ था तो उसने ना इतना ध्यान नहीं दिया था क्योंकि उस दिन वो Lily से मिला था और जब वो Lily से मिला था ना तो उसके अंदर बहुत खुशी थी, वो इन सब चीज़ों को ना अवॉइड कर दिया। लेकिन जब आज उसको फ़ोन आया कि भाई ऐसा ऐसा हो गया है और वो भी नए रेस्टोरेंट में ये सब कुछ हुआ है ना, तो भैया जो Atlas था ना उसको बहुत थोड़ा गुस्सा भी आ रहा होता है। उसको ये लगता है ना कि कौन जानबूझ के डैमेज करना चाहता है। अब जो Atlas है ना वो कहता है मैं सिक्योरिटी फुटेज चेक करता हूँ और ये उम्मीद कर रहा होता है ना कि कुछ तो यूज़फुल वहाँ से निकल के आएगा। और Atlas को ना अभी भी समझ नहीं आता कि वो पुलिस को बताए या ना बताए। अब जो Atlas होता है ना वो कहता है एक बार मैं ना चीज़ों को खुद एनालाइज कर लेता हूँ, उसके बाद मैं डिसाइड करूँगा कि मुझे पुलिस को बताना है या नहीं बताना। अब जो ब्रैड होता है ना उसके पीछे पीछे उसके ऑफिस में जाता है, Atlas कंप्यूटर ऑन करता है, सिक्योरिटी वाला ऐप खोलता है और जो ब्रैड होता है ना वो भी काफ़ी फ्रस्ट्रेट होता है क्योंकि उसने भी कुछ नहीं बोला होता तब से। अब जो Atlas होता है वो देख रहा होता है, ब्रैड उसको ना उंगली दिखा कहता है ये ये रहा लास्ट कॉर्नर में। और जब वो फुटेज को देखना शुरू करते हैं ना तो वो प्ले बटन करता है और वो दोनों ना बिल्कुल कंफ्यूज होते हैं क्योंकि जिस बंदे को ये देख रहे होते हैं ना वो आराम से सो के उठता है और फिर वहाँ से चला जाता है। अब जब वो टाइम देखते हैं ना, देखते हैं कि भाई ये तो अभी दो घंटे पहले की बात है, ये आराम से दो घंटे यहाँ पे सोया है और वो भी बिना ब्लैंकेट के बॉस्टन में अक्टूबर में, क्योंकि बॉस्टन में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है अक्टूबर में। अब जो ब्रैड होता है ना वो कहता है वो यहाँ पे सोते हैं और बिना चिंता के सो रहे हैं कि वो पकड़े भी जाएंगे। अब जो Atlas होता है ना वो क्या करता है, फुटेज को ना स्टार्टिंग से चलाना शुरू करता है जब पहली बार उसने देखा था, क्योंकि जो फुटेज थी ना लास्ट वाली उसमें सुबह सुबह का टाइम था और सुबह सुबह ना थोड़ा डार्क था और उसके चेहरे से पता भी नहीं चल रहा था कि कौन है ये क्या नहीं है। उसने एक जीन्स पहन रखी थी और एक हुडी पहन रखी थी क्योंकि सुबह सुबह ना काफ़ी अंधेरा था तो उसका चेहरा वहरा कुछ भी पहचान में नहीं आ रहा था, ना अच्छे से दिख रहा था। लेकिन हाँ उसकी कद काठी से इतना तो पता चल रहा था कि वो कोई ना जवान ही है, कोई टीनेजर होगा। अब वो क्या करता है ना, वो जो लड़का होता है कैमरे में ये लोग देख रहे होते हैं, वो लड़का आता है जो डब्बा होता है ना कूड़ेदान का, उसको इधर उधर करता है, पीछे दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है लेकिन खोल नहीं पाता। वो क्या करता है, स्प्रे पेंट लेता है और स्प्रे पेंट से ना वो मैसेज लिख देता है फक you Atlas वाला। और ना जब वो बहुत कोशिश करता है खोलने की, वो क्या करता है, जो स्प्रे पेंट का डब्बा होता है ना उसी से मारता है, लेकिन जो कॉरिगन के शीशे होते हैं ना वो ट्रिपल पेंट वाले होते हैं पीछे वाले, तो खुलते ही नहीं। और वो इतना थक जाता है ना, वो सोचता है कि क्या फ़ायदा, कुछ नहीं, इतना आसान नहीं था बिब्स की तरह ही। और वो वहीं पर ना आराम से सो जाता है। और सूरज उगने से पहले ना वो उठता है, इधर उधर देखता है और कोई दिक्कत की बात नहीं है समझ के ना वहाँ से चला जाता है। अब जो ब्रैड होता है कहता है तुम इसको जानते हो? अब जो Atlas होता है कहता है नहीं तुम। अब जो ब्रैड होता है कहता है मैं भी नहीं जानता। फिर वो ना फुटेज को देखता है और कोशिश करता है ना कि कुछ देख पाए, लेकिन भाई अंधेरा इतना होता है, कैमरे में भी कुछ नहीं आता और ना ही उस बंदे ने एक भी बार कैमरे की तरफ देखा होता है। उसने जीन्स पहन रखी होती है और ब्लैक हुडी पहन रखी होती है और हुडी में ना उसने इतना टाइटली बंद कर रखा होता है कि उसके बाल भी नहीं दिख रहे होते। अब जो Atlas है ना वो मन में सोचता है कि हम कोई भी तरीका नहीं है कि हम इसको पहचान पाएँ। और एक चीज़ तो क्लियर हो गई थी कि भाई ये फुटेज अगर मैं पुलिस को भी दे दूंगा ना तब भी कोई हेल्प नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो पकड़ ही नहीं पाएंगे कौन है ये। अब जो Atlas है वो क्या करता है ना, उस वीडियो को अपने ईमेल पे भेजता है और जैसे ही वो भेजता है ना, इतने में क्या होता है, फ़ोन रिंग करता है। अब जो ब्रैड है ना वो फ़ोन निकालता है, उसको टेक्स्ट मैसेज आया होता है डेरिन का, वो कहता है ना, डेरिन कह रहा है जो बिब्स वाला रेस्टोरेंट है ना वो हमारा ठीक है। और ये कहने के बाद ना ब्रैड अपना फ़ोन जेब में रखता है और कहता है ना मैं ऑफिस की जाके साफ़ सफाई करता हूँ। अब जो Atlas है ना वो वेट कर रहा होता है कि कब ये वीडियो उसकी ईमेल पे चली जाएगी और वो फुटेज को बार बार देख रहा होता है। उसको ना कहीं ना कहीं गुस्से से ज़्यादा ना दया आ रही होती है, क्योंकि उसको वो टाइम अपना याद आता है कि कैसे ठंडों की रात हुआ करती थी, उसके पास कोई भी घर नहीं था, कैसे वो उस घर में रहा करता था अकेले, और जब वो मरने जा रहा था तो उसको लड़की मिली Lily, कैसे उसकी हेल्प करी, और इतनी ठंड में ये बंदा यहाँ पे रुका हुआ है, उसको ना कहीं दया भी आ रही थी। अब Atlas को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि ये किसने करा, और जिसने भी ये करा ना उसने साले ने मेरा नाम तो लिखा ही लिखा, साथ साथ एक बढ़िया सा मैसेज भी लिखा मेरे लिए फक you Atlas, और आराम से यहाँ दो घंटे की नींद भी निकाली। और ये जो भी बंदा है ना ये चाहता है कि मैं उससे एक बार बात करूँ। अब जो Atlas होता है ना उसका फ़ोन वाइब्रेट करने लगता है डेस्क पे। जब वो फ़ोन देखता है ना तो उस पर कोई अननोन नंबर से फ़ोन आ रहा होता है। जनरली वो अननोन नंबर के फ़ोन ना उठाता नहीं है किसी के भी, लेकिन उसको ये लग रहा होता है ना कहीं ये फ़ोन Lily का तो नहीं आ रहा। वो क्या करता है ना फ़ोन को उठाता है और कहता है हेलो। अब ना जो दूसरी तरफ आवाज़ होती है ना वो एक फ़ीमेल की होती है और उधर से आवाज़ आती है Atlas. अब जो Atlas है ना वो समझ जाता है कि भाई ये ना Lily की आवाज़ तो नहीं है, लेकिन ये कौन बंदा हो सकता है कि इतने कॉन्फिडेंस से उससे बोल रहा है Atlas. और ना कहीं Atlas को लगता है यार कि खाली फ़ोन उठा लिया मन में। अब जो Atlas होता है ना आराम से कुर्सी पे बैठता है, कहता है मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, और उधर से आवाज़ आती है ना ये मैं हूँ। अब जो Atlas है ना उसको कोई भी आइडिया नहीं होता ये मैं कौन है, क्योंकि भाई वो याद करने की कोशिश करता है कि पिछले कुछ दिनों में मैंने किस किस से बात करी, किसको मैंने बोला कि मुझे फ़ोन करना, और इसके पास मेरा नंबर कहाँ से आया, उसको याद करने की कोशिश करता है बट उसको तब भी समझ नहीं आता। अब जो Atlas है वो पूछता है कौन बोल रहा है, और उधर से आवाज़ आती है ना उस फीमेल की, मैं बोल रही हूँ तेरी माँ। अब जो Atlas है ना वो क्या करता है अपने कान से फ़ोन हटाता है, फ़ोन नंबर देखता है और सोचता है कि शिट ये कोई मेरे साथ मजाक तो नहीं कर रहा।
मेरी मम्मी के पास मेरा नंबर कहाँ से आया? क्योंकि पिछले कुछ सालों से उन्होंने तो कभी मुझसे बात करने की कोशिश ही नहीं करी। उन्होंने तो ये कहा था कि कभी मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, मुझसे कभी बात मत करना, और आज मुझे वो कॉल कर रही हैं। अब जो Atlas है ना वो कुछ नहीं बोलता, उसके पास समझ नहीं आता कि वो बोले क्या। अब उधर से ना उसकी आवाज़ आती है उसकी मम्मी की, आ, मैं इतने बोली रही होती ना, जो Atlas है वो ये चीज़ नोटिस करता है कि जो पीछे बैकग्राउंड था ना मम्मी की तरफ का, उसमें ना पीछे अभी भी ऐसी आवाज़ आई थी जो प्राइस इज़ राइट एक टेलीविज़न शो है ना वो चल रहा है। और जो Atlas है ना वो ये इमेजिन करता है कि उसकी मम्मी अभी भी क्या कर रही होंगी, काउच पे बैठी होंगी, एक हाथ में बियर होगी, एक हाथ में सिगरेट होगी, क्योंकि सुबह के लगभग दस बज रहे हैं। उसकी मम्मी ना जनरली नाइट शिफ्ट करा करती थी पहले भी, और वो सुबह आके ना खाना खाती थी और खाना खाते खाते द प्राइस इज़ राइट जो शो था ना वो देखते देखते सो जाती थी। और ये टाइम ना Atlas की ज़िंदगी का सबसे ख़राब टाइम हुआ करता था। अब जो Atlas है ना उसकी आवाज़ हल्की सी लड़खड़ाती है, कहता है क्या चाहिए आपको। अब उसकी मम्मी है ना वो थोड़ी सी आवाज़ करती है और वो ना अभी भी साफ पता चल रहा होता है ना कि वो बहुत ज़्यादा अभी भी ना गुस्से में है। अब Atlas को ये लगता है ना कि ऐसा तो है नहीं ये मुझे कोई माफ़ी मांगने के लिए कॉल कर रही हैं या फिर कुछ और कोई काम होगा, ऐसा तो है नहीं, लेकिन मुझसे बात क्यों करना चाहती है। अब जो Atlas होता है ना वो उनके बोलने से पहले खुद ही कह देता है क्या आप मर रही हो, क्योंकि यही एकमात्र रीज़न था ना कि Atlas ने अभी तक कॉल कट नहीं करी थी, वरना वो कब का कॉल कट कर देता। अब जो उसकी मम्मी होती है कहती है मैं मर रही हूँ, और ना हंसने लगती है। और उसको ये लगता है ना कि मम्मी अभी भी सोच रही होंगी क्या बात बोल रहा है ये, एस होल है ये भी पूरा। उसकी मम्मी कहती है नहीं मैं मर नहीं रही हूँ, मैं परफेक्टली ठीक हूँ। अब Atlas कहता है क्या आपको पैसे चाहिए? अब उसकी मम्मी कहती है ना पैसा किसको नहीं चाहिए। अब जब ये सुनता है ना तो कहीं ना कहीं Atlas के अंदर ना बहुत गुस्सा आ जाता है। वो फटाफट फ़ोन हटाता है, कान से हटाता है फ़ोन और फ़ोन को ना काट देता है, अपनी मम्मी का नंबर भी ब्लॉक कर देता है। और उसको ये लगता है ना कि मम्मी ने आज तक मेरी कभी बात करने की कोशिश नहीं करी और आज मुझसे बात क्यों कर रही है। अब वो Atlas क्या करता है ना, फ़ोन साइड में रखता है, थोड़ा आगे झुकता है और ना वो सब चीज़ें याद कर रहा होता है कि पिछले कुछ मिनटों में उसके साथ क्या क्या हुआ। और Atlas ना खुद भी सरप्राइज था अपने रिएक्शन से, क्योंकि उसने कभी नहीं सोचा होता कि भी जो भी उसके पास के लोग थे, जो भी उसकी ज़िंदगी में ख़राब हुआ था, वो सब लोग उसके अब प्रेजेंट में आने लगेंगे। और इन सब चीज़ों को ना उसने कभी इमेजिन भी नहीं करा होता। लेकिन जो Atlas था ना अब उसको अपनी ज़िंदगी को पसंद करता है। पहले ज़िंदगी में पसंद नहीं करता था वो अपनी ज़िंदगी में, बहुत ख़राब ज़िंदगी थी, माँ उसकी टेक केयर नहीं करती, घर से निकल गया था, ऐसे ही यहाँ वहाँ जहाँ था रह रहा था। लेकिन अब वो अपनी ज़िंदगी को पसंद करता है, वो बहुत उन चीज़ों को लेकर प्राउड है ना जो भी उसने कुछ अचीव करा है। और अब वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं चाहता कि वो पुरानी ज़िंदगी वाले लोग हैं ना सब उसकी ज़िंदगी में वापस आएँ और उसको ना एक तरीके से धमकी दें। अब जो Atlas होता है ना अपना हाथ अपने चेहरे पे लेके आता है, आराम से बैठता है थोड़ी देर, फिर वो ना बाहर जाता है ताकि ब्रैड की मदद कर सके जो भी वो काम करने में मदद कर रहा है। अब जो Atlas है ना उसके दिमाग में बार बार यही ख्याल चल रहा था कि कैसे पास्ट की चीज़ें सब आज आप मेरे सामने वापस आ रही हैं, और उसको ये समझ नहीं आता कि वो सब चीज़ें डिस्कस करे तो किसके साथ करे। अब कुछ मिनट बाद ना वो ब्रैड के साथ जब काम कर रहा होता है ना तो ब्रैड को कहता है तुम्हें ना थियो को एक नया फ़ोन दिलाना चाहिए, वो ऑलमोस्ट तेरह साल का हो चुका है। अब जो ब्रैड है ना वो हंसता है, कहता है ना तुम्हें एक थेरेपिस्ट की ज़रूरत है और ऐसे थेरेपिस्ट की ज़रूरत है ना जो एटलीस्ट तुम्हारे ना एज के बराबर हो। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.